हेलो गायज, वेलकम टू माई चैनल और गायज, आज हम देखेंगे कि इंडक्टर कैसे एनरजी स्टोर करता है और कैसे एनरजी रीज करता है तो आप ये सर्कुट देख रहे हो, ये एक बैटरी है, ये एक सूच है और यह inductor है यह एक resistance और यह भी एक resistance है तो यह switch अभी यहाँ पर connect है तो इसमें आप देख सकते हो कोई current flow नहीं हो रही है और यह battery से disconnect है क्योंकि यह इधर से connect है और इधर से connect नहीं है जब यह connect हो दाएगा तो इसमें यह circuit पूरा जाएगा और इसमें current flow होगी ठीक है तो इन जब में इसको switch को इधर करूंगा तो इसमें ऐसे current flow होगी और inductor energy store करेगा ठीक है और current भी लगातार flow दिलेगी और जब में switch को फिर दुबारे इधर करूंगा तो इसमें फिर ऐसे current flow होगी अब वो current क्यों फोलो होगी क्योंकि इसमें इधर तो बैटरी नहीं लगी हुई है बैटरी इधर लगी है बैटरी का disconnect हो गया circuit तो इसमें फिर current क्यों फोलो होगी है तो current इसमें इसलिए एक flow होगी कि inductor कुछ energy store करता है और उसको फिर release करता है तो कुछ time के लिए इसमे current flow होगी और कुछ time समय बाद इसमें वो current बंद हो जाएगी तो यही inductor का charging और discharging होता है inductor हमेशा कोई भी हो चाहिए relay हो जैसे की relay में आपने देखा होगा उसकी spike बनती है जब उसको drive करने वाला MOSCET या transistor ओप होता है तो वो उसका यही कारण है कि inductor energy store करता है फिर उसको release करता हो तो हम देखते हैं आप इसको हम मैं switch इधर करता हूं तो इसमें current ऐसे flow होना start होगी तो current इसमें flow हो रही है अब इंडेक्टर चार्ज हो गया इसमें ठीक है है हम मैं सुच को इधर करता हूं तो इसमें कुछ current flow होगी कुछ time के लिए और फिर बंद हो जाएगी तो उसका यही कारण है कि inductor जो है अपनी energy वो release करता है और इसमें current flow होती है और current कुछ समय बाद बंद हो जाती है तो वो current जो है जो इसकी storage energy है वो dissipate हो जाती है power dissipate उसका power dissipate हो जाता है power dissipation जैसे बोलते हैं वो क्यों होता है क्योंकि यह तो यह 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 तो एक resistance है ही और फिर वायर भी है और फिर इंडेक्टर में resistance होता है अगर मैं आपको बोलूँ कि इस resistance को अगर मैं हटा दूँ और इसमें यह ऐसे circuit फिर यहां से circuit पुरा कर दूँ और फिर इसको switch को on crew तब भी इसमें current flow होगी है और इसमें जो storage current है वो dissipate हो जाती है वो क्यों होती है क्योंकि circuit में resistance है अगर circuit में resistance ना हो और इंडेक्टर प्योर आइडेल हो तो वह energy कभी भी आपकी dissipate नहीं होने की कभी भी खतम नहीं होने की और वह ऐसे ही flow होती रहेगी और वह ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि कोई बीवी component आइडेल नहीं होता और यह केवल imagination है यह केवल थियोरी है कि आइडेल है आइडेल है तो होगा लेकिन आइडेल नहीं है तो नहीं होगा आइडेल हो जहीं सकता तो अमीदा आपको यह समझ आया यह थियोरी क्या थियोरी यह इसकी वेफोर्म आप इसको देख सकते हो ठीक है जब में इसको इधर करूँआ तो यह नेगेटिव स्पाइक भी मारता है आप देख सकते हो यह आपर इसकी एनर्जी डिश्चार्ड हो लिए और इधर से इसकी नेगेटिव करेंट तो अमीदा आपको समझ आया होगा और अगर वीडियो अच्छी लगी हो कुछ समझ आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन को प्रेश किजिए थैंक यू यहीं इंडेक्टर का प्रेक्टिकल भी यहीं इसी तरह होता है हम करते हैं एक्टुल हाडवेर के साथ